बाउजन समाज की हर खबर पाने के लिए सब्सक्राइब करें बेटकाइट पीपोल्स वोईज और पहला आइकन दबाए को बचा कर रखना है कि योगी सरकार का विरोध रही है अगर उनको अधिकान सीटे हारती है तो बीजेपी के परतिये मैसेज आएगा कि 2022 में बीजेपी के लिए काफी बड़ा चटका हो सकता है वही बसपा और समाजवादी पार्टी हार दें तो दोनों के लिए 2022 की मुश्कि सिटे कर भुचुक है आपको उता दे कि वैसे तो गोषी से अतूर रोई सांसद चुनकर आये थे बउचन समाज पार्टी के सांसद जो वही तक संसद ब्धकी सपत भी नहीं ले पाये थे और उसी को सी वईदान स करते की गोसी वईदान सभाफ स्रे dobrze से इस अब्दुल कयूम को मेदान मोतरा उनकी जो पत्नी है वो सभापती भी है चेत्रगी और सभाद सेवी के नाम पर वो तोर पर जाने जाते हैं आपको उतादें कि समाज बादी पार्टी के पर टक्सी के यहां नामंकर रद होने के बाद अब सीधे टाकर भीजेपियो और बहुजन समाज पार्टी के बीच में रह गई है बहुजन समाज पार्टी के तरफ से यहां पर अबदुल कयूम को टिकट दिया है और आपको उतादें कि इस सीट पर 2017 के जब चुनाव हुए थे यानि योगी सरकार जब आई थी जब मोधी की भी लहर थी और योगी सरकार की भी लहर थी तब उस समय यहां पर बहुजन सम संचद भी चुनाव जीता तो इस वज़े से यह उमित लगा जा रही है कि गोशी से संचद भी एस पी ने जीता है तो यहां पर बहुजन समाज पार्टी का दावा भी मजबूत हो जाएगा और इस समय इस वक्त सबसे ज़्यादा इस मेज़े से मजबूत हो जाएगा कि सम समाज पार्टी का जो सिंबल है वो रद होने की वज़े से अब बहुजन समाज पार्टी और भीजेपी के बाद भीच सीधी टकर हो चुकी है तो गोशी की सीट पर काफी ज़्यादा धिल्चस मुकाबला देखने को मिल सकता है मेरे के किस नई वीडियो नई अप्रेट के स शेर करना बिल्कुर्णा भूले अगरा आपको ये वीडियो पस्तन दाएं